दोस्तों तो आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ Hauser का four in one four colour full ball pen. तो आप देख सकते हो यहाँ पे 4 in 1 pen है। तो इसमें चार कलर के ball pen एक ही में है और ये Hauser का है और जर्मन टेक्नोलॉजी और ये सब यूज़ करा गया है। और प्राइस की बात करूँ तो ये पच्चीस रुपये का और पैकेजिंग आप देख सकते हो इलेवन टू थाउजेंड नाइनटीन। और बाकी अगर कुछ आपको देखना तो आप देख लो। तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें कौन कौन से चार कलर आते हैं। तो इसमें ब्लू, ब्लैक, रेड, ग्रीन आता है और ये एक ही पेन में रहता है। ये देखिए, तो ये है हमारा पेन जो कि Hauser का 4 in 1 ball pen. इसका कोई और नाम नहीं है, इसका नाम ही है 4 in 1 ball pen. और बाकी यहाँ पे एक देखिए स्टिकर भी लगा होता है और इसकी जो क्लिप है इस तरह की है और ये हल्की सी मोटी होती है जो कि आपको आ, जो होल्ड करने में अनकंफर्टेबल बना सकती है। पर एक चीज़ है कि इसमें आपको मतलब जो आ, जैसे आप प्रोजेक्ट बना रहे हो या कुछ बना रहे हो तो आपको अलग-अलग पेन यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक ही पेन में सारा का सारा आप काम कर सकते हो, वो भी बहुत ही आराम से। तो इसको आप चाहो तो रिफ़िल भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि यूज़ एंड थ्रो पेन है। तो आप ऐसे इसको खोल के फिर रिफ़िल को ऐसे खींच सकते हो, तो ये ऐसे देखिए निकल जाती है। ठीक है, तो आ, ऐसे इसकी जो रिफ़िल है वो छोटे साइज की है, तो आप इस साइज की रिफ़िल आपको दुकान में मिलेगी नहीं। तो आपको क्या करना है, कोई भी आपको एक रिफ़िल लेनी है जो कि मतलब लेंथ वाइज तो नहीं मिलेगी पर थिकनेस वाइज ऐसी एक रिफ़िल आपको ख़रीद लेनी है। और उसके बाद आपको उस रिफ़िल को थोड़े दिन यूज़ करना है और फिर जब वो इस हाइट तक पहुंच जाए उसकी इंक, तो आपको ऊपर का हिस्सा काट के फिर इसमें ऐसे फिट कर देना है, क्योंकि इस लेंथ का आपको रिफ़िल मार्केट में आपको मिलेगा नहीं। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी आपने जैसा देखा तो रिफ़िल आप ऐसे चेंज कर सकते हो, बाकी ये चार कलर है। और अगर आप ध्यान से देखो, जो कि आपको कैमरे में ऐसे नज़र नहीं आ रही होगी, तो इसमें आ, जो रिफ़िल के ऊपर कैप लगी होती है वो भी लगी हुई है। तो आपकी इंक मतलब जब आप नया ख़रीदोगे तो ये सूखी हुई नहीं मिलेगी, आपको एक अच्छी सी रिफ़िल मिल जाएगी। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका मैकेनिज़्म कैसे काम करता है। ये देखिए, बटन आ, ऐसे दबाया तो एक निकल आया और बाकी आप दूसरा कोई भी आप दबा दो तो ये फिर अंदर चला जाता है। ठीक है, तो अब मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, जैसे मैंने इस वाले को ऐसे नीचे करा, कोई भी दबा दो तो ये फिर से अंदर चली जाएगी। तो इससे आपका जो काम है, खासकर प्रोजेक्ट हो गया या स्कूल में भी जो हम लोग काम वगैरह करते हैं ना कॉपी में, जैसे मेरे स्कूल में तो यही होता है कि क्वेश्चन ब्लैक से लिखना है और आंसर ब्लू में। तो जैसे मैंने इसको लिया लिख दिया ब्लैक में और उसके बाद इसको दबा दिया तो फिर ब्लू में हो गया काम। तब मैं आपको इसको लिख के दिखाता हूँ एक पेपर पे। तो ये आ गई हमारी कॉपी। तब मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ब्लू से लिख के दिखा देता हूँ। ये देखिए, ओ ये कैप रिमूव करना मैं भूल गया था, तो कैप रिमूव करना पड़ेगा। ये देखिए, और दूसरे कलर से मैं आपको लिख दिखा देता हूँ। रेड से पहले दिखाता हूँ, ब्लू के बाद सभी में कैप रिमूव करना पड़ेगा। उसके बाद ब्लैक, इसमें भी कैप होगा। उसके बाद ग्रीन, ग्रीन वाले में शायद कैप फंस गया इसलिए नहीं चल रहा सही से। हाँ, इसमें कैप फंसा हुआ था। तो अब आप देखिए सारे कलर्स, ये देखिए, तो इसमें है ब्लू, रेड, ब्लैक और ग्रीन। तो आप देख सकते हो सारे पेन अच्छे चलते हैं। ये जो नीचे ग्रीन है तो ये इसीलिए ख़राब हुआ क्योंकि इसमें वो जो प्लास्टिक वाली कैप होती है वो फंस गई थी, तो मैंने अब निकाल दी। तो ऊपर आप देखिए, ऊपर बिल्कुल स्मूथ आ रहा है। तो ब्लू, ब्लैक, रेड और ग्रीन ये चार कलर एक ही पेन में आते हैं और जिनकी स्मूथनेस भी अच्छी है। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये मैं एट क्यों बनाता हूँ, ये एक्चुअली हिंदी का चार भी नहीं है, इंग्लिश का एट भी नहीं है। ये असल में एक स्मूथनेस को टेस्ट करने के लिए ना एक सिंबल है, क्योंकि जब पेन देखिए ऐसे रोटेट करता है ना, ये देखिए जब पेन ऐसे रोटेट करता है तो जितनी भी मतलब अगर ये स्मूथ होगा पेन, मतलब इसमें अगर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा, तो इसमें बीच में कोई लाइन या कोई जगह नहीं छूटी होगी, बिल्कुल एकदम स्मूथ क्लियर ऐसे घूम जाएगा। और इसीलिए मैं मेनली एट भी आप बना सकते हो, एट में भी कोई दिक्कत नहीं है, एट बना लो या ऐसे बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेनली यही होता है कि जब पेन ऐसे ऐसे इसका निब घूमता है तो इसका मतलब स्मूथनेस टेस्ट हो जाती है। बाकी आप अगर कहते हो कुछ लिख के दिखाना है तो मैं वो भी दिखा देता हूँ, मैं अपना नाम लिख देता हूँ एक क्यू एन ए के टाइप में, समझ लीजिएगा इस कि मेरा अपना नाम मैंने रिवील कर दिया, जो कि मैंने पहले ही बहुत बार करा है। ठीक, तो ये है। तो देखिए इस पेन के आ, अब मैं डिसएडवांटेज और एडवांटेजेस को मैं ब्रीफ कर देता हूँ। तो देखिए ऐसे तो इसमें एडवांटेज बहुत है, जैसे कि एक तो ट्रांसपेरेंट है इसकी पूरी बॉडी, जिसकी वजह से इसका इंक लेवल फ्लो लेवल दिखता रहेगा। पर एक चीज़ है कि इसकी जो बॉडी है वो थोड़ी सी मतलब मटेरियल वाइज क्वालिटी वाइज उतनी ऊपर नहीं है। वैसे प्राइस भी देखा जाए तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ ही है। तो उस हिसाब से जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वैसी है। मतलब अगर अगर गिर गई कुछ हो गया तो टूटने के चांसेस या क्रैक होने के चांसेस हैं। और अगर सेकंड पॉइंट मैं बात करता हूँ कि अगर आप समझ लीजिए इसकी रिफ़िल ख़त्म हो गई और फिर आपने इसको खींचा और गलती से आपने ज़ोर से खींच दिया तो कभी कभार ये भी होता है ये जो पूरा जो आप सिस्टम देख रहे हो वो पूरा निकल आता है। उसके बाद उसको फिर से असेंबल करना फिर थोड़ा इम्पॉसिबल बन जाता है। पॉसिबल है पर थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और एक और डिसएडवांटेज है इस पेन का कि मतलब जो आ, ये जो रिफ़िल है ना वो मतलब ऐसे तो मैं बता रहा हूँ ये स्मूथ है मतलब लिखने में अच्छा है पर उतना भी स्मूथ नहीं मैंने इससे बहुत अच्छे स्मूथ पेन मैंने यूज़ करे पर इतना स्मूथ ये है नहीं। थोड़ा थोड़ा जगह आप ये भी देख सकते हो इस वाले पेपर में। जैसे यहाँ देखिए रेड पे जब सेकंड बार आया था हल्का हल्का इंक ये छोड़ रहा था आप देख सकते हो। और ग्रीन वाला तो आ, देख ही सकते हो आ, थोड़ा मतलब ख़राब ही चल रहा था। ब्लू वाला परफेक्ट चल रहा है। तो इसमें ना किसी किसी रिफिल में थोड़ा बहुत कभी कभार प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती है। तो उसका एक ही सोल्यूशन है कि ये या अगर आपको कोई इसमें से रिफ़िल स्मूथ नहीं लग रही हो या ख़राब लग रहा हो तो आप उस रिफ़िल को सिंपली निकाल के उसको मतलब किसी दूसरे रिफ़िल से रिप्लेस कर सकते हो, जो कि आपको लगे हाँ स्मूथ है। तो ये एक डिसएडवांटेज है इस पेन का जो कि मैंने फेस करा है, क्योंकि मैं इस पेन को बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। तो यही है एडवांटेज डिसएडवांटेज इस पेन का। तो ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का है तो एक बार आप इसको ट्राई तो दे ही सकते हो, खासकर प्रोजेक्ट बनाने के लिए। तो थैंक यू और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। तो अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Bye bye.